Hello and welcome again to this lovely platform of education. And today we are going to discuss an another important story जो कि क्लास ट्वेल्थ के English Paper में कई बार पूछी जाती है। आज हम लोग इसको अंग्रेजी में translate करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से समझते हुए बनाएंगे आराम से। सबसे पहला सेंटेंस लिखा है, हैदराबाद की जलवायु बहुत अच्छी है, ना यहाँ अधिक गर्मी पड़ती है और ना ही अधिक जाड़ा। यहाँ वर्षा बहु यहाँ वर्षा खूब होती है, लेकिन सड़कों पर कीचड़ नहीं दिखाई प-, देता। पठारी इलाका होने की वजह से पानी बह जाता है। इस पूरी स्टोरी को हम लोग अंग्रेजी में translate करना सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले लिखा हुआ है हैदराबाद की जलवायु बहुत अच्छी है, इसको हम लोग अंग्रेजी में बनाते हैं। तो इसमें सब्जेक्ट क्या है, हैदराबाद की जलवायु, ठीक है। ये इतना हमारा इस वाक्य में सब्जेक्ट रहेगा, हैदराबाद की जलवायु। तो इसे अंग्रेजी में लिखेंगे द क्लाइमेट, ठीक है। ये हो गया द क्लाइमेट ऑफ हैदराबाद, बहुत अच्छी है, is very good, is very good, ठीक है। फर्स्ट सेंटेंस क्लियर हो गया, the climate of Hyderabad is very good, Hyderabad की जलवायु बहुत अच्छी है। फिर है ना यहाँ अधिक गर्मी पड़ती है और ना ही अधिक जाड़ा। देखो ऐसे सेंटेंस जो हैं ये ना, ना तो वाले ये बनाए जाते हैं नीदर नॉर से, ठीक है। जैसे ना तो वह यहाँ आया और ना उसका भाई, तो neither he came nor his brother, इस प्रकार से इसको हमें बनाना है नीदर से। तो यहाँ इसकी स्टार्टिंग करेंगे neither it is too much hot, neither it is too much hot nor too much cold here, ठीक है। तो neither it is too much hot, ना तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, nor too much cold here, और ना ही बहुत ज़्यादा यहाँ पर ठंड पड़ती है। फिर हो गया यहाँ वर्षा खूब होती है, यहाँ वर्षा खूब होती है, it rains much here, यहाँ वर्षा खूब होती है। बट, बट लेकिन, लेकिन क्या लिखा है, सड़कों पर कीचड़ दिखाई नहीं देता, लेकिन there is देयर इज नो, कीचड़ का माने होता है mud, there is no mud on the roads, there is no mud on the roads, लेकिन सड़कों पर कीचड़ दिखाई नहीं देता। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, पठारी इलाका होने की वजह से पानी बह जाता है। ड्यू टू पठारी प्लेट्यू एरिया, प्लेट्यू का मतलब पठारी, ड्यू टू प्लेट्यू एरिया, ठीक है, पठारी इलाका होने के कारण क्या होता है, पठारी इलाका होने के कारण या होने की वजह से पानी बह जाता है। वाटर फ्लोज, वाटर जो है वो बह जाता है, वाटर फ्लोज, और सड़कों पर इकट्ठा नहीं होता। And, and does not collects, and does not collects on the road, और सड़कों पर इकट्ठा नहीं होता। नेक्स्ट सेंटेंस है, अब तो जनसंख्या अधिक बढ़ जाने से कुछ अधिक गर्मी पड़ने लगी है। तो हमने लिखा now the heat, now the heat has increased, now the heat has increased मतलब गर्मी बढ़ गई है। किसकी वजह से? अ, जनसंख्या अधिक बढ़ जाने से। Due to, due to increasing, due to increasing, increasing population, जनसंख्या अधिक बढ़ने की वजह से गर्मी। बसंत के आने पर प्रकृति की शोभा यहाँ बढ़ जाती है। बसंत के आने पर, तो अराइवल, अराइवल का मतलब आना, पहुँच, ठीक है। अराइवल ऑफ स्प्रिंग यानी बसंत का आना बढ़ा देता है, क्या बढ़ा देता है? प्रकृति की शोभा। द अराइवल ऑफ स्प्रिंग, बसंत का आना, इंक्रीज बढ़ाता है, इंक्रीज का मतलब बढ़ा देता है। अराइवल ऑफ स्प्रिंग इंक्रीज क्या बढ़ा लेता है? प्रकृति की शोभा बढ़ जाती है। Increase the beauty, of nature, increase the beauty of nature. रास्तों पर वृक्षों की ठंडी छाया रहती है। तो रास्तों पर ये बनेगा देयर, क्योंकि इस वाक्य में सब्जेक्ट नहीं है ना, तो देयर आर ठंडी छाया, ठंडी छाया हो गया cold shadow, there are cold shadow, ठीक है, of trees, there are cold shadow of trees on the ways, on the ways या रोड्स कह सकते हो, रास्तों पर पेड़ों की ठंडी छाया रहती है। ये कंप्लीट हो गया। फिर है वाटिकाओं से फूलों की सुगंध आती रहती है, वाटिकाओं से फूलों की सुगंध आती रहती है, तो सुगंध हो गया द फ्रेगनेंस ऑफ फ्लावर्स, या लिख सकते हो smell of flowers, the fragrance of flowers यानी फूलों की सुगंध कहाँ से, फ्रॉम गार्डन, फ्रॉम गार्डन, वाटिकाओं से, फ्रॉम गार्डन्स, ठीक है, the fragrance of flowers from garden, वाटिकाओं से फूलों की सुगंध आती रहती है। तो इसके लिए हम कह सकते हैं can be field, can be felt, sorry field नहीं, कैन बी फेल्ट, वाटिकाओं से फूलों की सुगंध को महसूस किया जा सकता है। इतना कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है दूर दूर तक हरियाली दिखाई पड़ती है, तो हरियाली की अंग्रेजी क्या हो जाएगी, द ग्रीनरी कैन बी सीन, दूर दूर तक, फार अवे। ओके, इसे देखकर मन आनंदित होता है। Seeing this, seeing this mind gets full pleasure.